देश में पिछले 17 दिनों से 41 मजदूर सुरंग में फसे हुए थे और पूरा देश हर दिन यही आस लगाए बैठा था कि कल उन मजदूरों को सुरंग से बहार निकाल गया जाएगा इस पर बॉलिवड सेलिविटीज ने क्या रियाक्शन दिया है हम आपको इस वीडियो में बताते हैं लेकिन उससे पहले एंटी लाइफ को सब्सक्राइब कर लीजी ताकि इंटर्टीन्मेंस से जुड़ा कोई भी अबडेट रहना जाए दरसल उत्तरकाशे की सिल्क्यारा सुरंग में पिछले सतरा दिनों से फस्य एक तालिस मजदूरों को फाइनली सुरक्षित बहार निकाल लिया गया है सभी मजदूर दिवाली की दिन से ही सुरंग में फसे हुए थे सोशल मीडिया पर सभी लोग रेस्क्यू टीम की जमकर तारीफे गर रही है इस पर अक्षिकुमार ने लिखा कि ये जानकर खुशी और चैन मिला की फसे हुए एक तालिस मजदूरों को बचा लिया गया है रेस्क्यू टीम के हर मेंबर को मेरा सलाम ये एक नया भारत है और हम सभी बहुत जादा गर महसूस करते हैं जै हिंद वहीं अभी शेक बच्चर ने लिखा कि उत्तरकाशी सुरंग में फसे हमारे तालिस मजदूरों को बचाने के लिए हर संभव कोशिश करने वाले सभी बचार्फ कर्मियों और सभी अजैंसियों को बहुत बहुत आभार और उससे भी बड़ा सलाम इस पर निम्रत कौर ने भी रियाक्ट किया और लिखा कि सभी फसे हुए मजदूरों को बचाने के लिए अजैंसियों, NDRF, इंजिनियर्ज और सेना से लेकर हर किसी को बहुत बहुत शुक्रिया सभी को बधाई और सलाम वहीं जगुदादा ने कहा उतरकाशी सुरंग से सभी 41 मजदूरों को बचाया गया बचाव अभियान के लिए दिनवाद काम करने वाले 20 अजैंसियों को धन्यवाद लॉकडाउन में मजदूरों के लिए मसीहा साबित होई सुनुसूद ने भी पोस्ट करके कहा कि उतरकाशी रेस्क्यू ऑपरेशन कंप्लीट और 41 वरकर्स रेस्क्यूद कुछ इस तरह इन बॉलिवट सेलेब्रिटीज ने इस पर रियाक्ट किया है आपके इस पर क्या थौट से हमें कमेंट में जरूर बताईएगा